Hello and welcome to the online platform of RAO'S ACADEMY for COMPETITIVE EXAMS, and I, Pragyaa Pandey, welcome you all to our very special series on Daily News Review. बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल्स की, लेकिन उस सभी, उसके पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। Raos Academy लेकर आ रहा है 100% स्कॉलरशिप टेस्ट। किस चीज़ के लिए होने वाला है? जितने भी अंडर ग्रेड प्रोग्राम्स हैं यूपीएससी और एमपीपीएससी की आप अगर तैयारी करना चाहते हैं, साथ ही अगर आप MPPSC foundation batch which is the 1 year अगर आप उसकी भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप 20 जनवरी को ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में 11 बजे ये टेस्ट यहाँ पर दे सकते हैं। अप टू 100% तक स्कॉलरशिप अवेल कर सकते हैं। Seats are very limited. Registration कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको गूगल फॉर्म की लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल्स के बारे में। सबसे पहले चर्चा करेंगे इंडिया की रियल जीडीपी ग्रोथ, जो कि 2023-24 के लिए 7.3 का एक एस्टिमेशन लेके चल रही है, विच इज़ क्वाइट गुड। देखिए, इंडिया की जो रियल जीडीपी ग्रोथ है वो फिस्कल ईयर 2023-24 के लिए उसका एस्टिमेशन लगाया गया है 7.3%, जो कि अपने आप में प्रीवियस ईयर से which was 7.2% उससे कुछ इंप्रूवमेंट लेती हुई नजर आ रही है। चलिए आगे अगर हम बात करें तो ये डेटा रिलीज किया गया है, ये फिगर रिलीज किया गया है by the NSO which is the National Statistical Office. इनके द्वारा यहाँ पर ये फिगर निकाला गया है। ये सजेस्ट करता है कि जो इकोनॉमी है ये सरपास कर देगी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रोजेक्शन है। देखिए, आरबीआई अपने अलग प्रोजेक्शन निकालता है, एनएसओ के अपने अलग प्रोजेक्शन है। आरबीआई के हिसाब से अगर हम बात करें तो इंडिया का जो ग्रोथ रेट रहेगा वो लगभग 7% के आसपास रहेगा, लेकिन वहीं अगर हम एनएसओ की बात करें तो they are saying कि ये 7.3% के आसपास रहने वाला है। ओके, आगे अगर हम बात करें कि सेक्टोरल एनालिसिस किस तरीके से देखने मिलेगा, सो जो, अ, जीवीए ग्रोथ है वो फार्म सेक्टर के लिए लगभग एस्टिमेट की गई है, थोड़ा सा एक डिक्रीज देखने मिलेगा from 4% in the previous year to 1.8%। वहीं जी, जीवीए एक अप स्टिक हमें देखने मिल सकता है ट्रेड में, होटल्स में, ट्रांसपोर्ट्स में, कम्युनिकेशन में, सर्विस सेक्टर में कहीं ना कहीं एक मॉडरेट कैटेगरी हमें देखने मिलेगी 6.3 से लेके अप टू 14% जो कि 2022-23 के आसपास हमें देखने के लिए मिली थी। हालांकि अगर हम इकोनॉमिस्ट के हिसाब से बात करें तो कहीं ना कहीं उन्होंने एक कंसर्न भी शो किया है, एक ऑप्टिमिस्टिक एस्टिमेशन यहाँ पर लगाया है कि देखिए कंजम्पशन जो ग्रोथ है वो 4.4% की है, which is slowest in past 2 decades. In fact अगर हम पैंडमिक को भी यहाँ से एक्सक्लूड कर दें तभी भी पिछले 2 दशकों में जो हमारी कंजम्पशन रेट है वो केवल और केवल 4.4% रही है, विच इज़ क्वाइट लो। देखिए कंजम्पशन रेट कम होने का मतलब यहाँ पर कहीं ना कहीं ये है कि हमारा जो एक्सपेंडिचर है जीडीपी में वो हमें कम देखने के लिए मिल रहा है। और इसी एस्टिमेशन के हिसाब से अगर हम बात करें जो एक्सपेंडिचर है वो यहाँ पर 56.9% से 58.5% पिछले फिस्कल ईयर में हमें देखने के लिए मिला था। ओके, चलिए बात करें अगर हम एनएसओ को, चलिए समझ लेते हैं नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस की, तो एक कंपोनेंट है ministry of statistics and programme implementation के अंतर्गत ये आता है। Ministry of statistics and programme implementation को इस्टेब्लिश किया गया था एक इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री के रूप में अक्टूबर 15, 1999 को। इसका जो क्रिएशन था ये कहीं ना कहीं मर्जर था डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स का and the department of programme implementation का। So Ministry of SNPI, which is the Statistics and the Program Implementation, operate करती है दो प्राइमरी विंग से जो कि अपने अपने डिस्टिंक्ट फंक्शंस के लिए डेडिकेट होती हैं। पहली विंग हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी एनएसओ, ठीक है। वहीं हम आ, बात करें अगर जो कि एक स्टैटिस्टिक विंग होती है, वहीं अगर हम बात करें दूसरी विंग की, वहीं अगर हम प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो इसके लिए सेपरेट विंग हमें देखने के लिए मिल जाती है। चलिए moving on to the next article of the day, बात करते हैं navy thwarts hijacking attempt in Arabian Sea. समझते हैं आखिर हुआ क्या है। एक पॉजिटिव टर्न आया है, एक इंसिडेंट हुआ था जहां पर जो मर्चेंट वेसल है लीला नॉरफॉक, इसको यहाँ पर हाईजैक करने की कोशिश की गई थी, लेकिन इंडियन नेवी के जो मरीन कमांडोज हैं उन्होंने सक्सेसफुली इस हाईजैकिंग को, जो कि नॉर्थ अरेबियन सी में करने की कोशिश की जा रही थी, इसको यहाँ पर प्रिवेंट कर दिया है। मार्कोस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मार्कोस ने, जो कि elite commando of Indian elite marine commando of Indian navy होते हैं, इन्होंने कंडक्ट किया था एक सिक्योर एंड सेफ एवैक्यूएशन। लगभग 21 क्रू मेंबर थे इंडियन नेवी के, जिसमें 15 इंडियंस और बाकी हमें दूसरे नेशनैलिटी के देखने के लिए मिले थे। इन सभी को लीला नॉरफॉक से यहाँ से बहुत सेफली इवैक्यूएट करने का काम किया गया है। देखिए, अगर हम इस तरीके की एक्टिविटीज़ की बात करें तो ये कोई इंसिडेंट पहला नहीं है। इसी रीजन में ये सेकंड अटेम्प्ट हुआ है जब किसी शिप को यहाँ पर हाईजैक करने के बारे में काम की जा रहा है। इसके पहले Malta flagged tanker MV Ruen को लास्ट मंथ सोमाली पायरेट्स के द्वारा यहाँ पर करने की इस तरीके की एक्टिविटी की गई थी। वहीं हाउतीज रिबेल्स को देखते हुए यमन में एक टारगेटेड मर्चेंट शिप्स को भी यहाँ पर देखिए इस तरीके की एक्टिविटीज़ की गई थी। ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम एरियल सर्वेलेंस करें, हमारे जो व्हीकल्स हैं उनको यहाँ पर आर्म्ड करें, पेट्रोल पेट्रोलिंग एयरक्राफ्ट पेट्रोलिंग करें, ताकि एक सिक्योरिटी जो है उसको यहाँ पर इंश्योर किया जा सके। चलिए बात करते हैं अगर हम अरेबियन सी के बारे में कि अरेबियन सी क्या है, तो देखिए नदर्न इंडियन ओशन का रीजन है जो कि बॉर्डर करता है by the various country, strategically locate आपको देखने मिलेगा, एक की मैरीटाइम हब यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। This is this is called the Arabian Sea. ऐसे बच्चे जिनको नहीं पता है, जो आज पहली बार न्यूज़ देख रहे हैं, ये उनके लिए है इतने डिटेल में जाना। बाकी जो आप लोग एक्सपर्ट्स हैं उनको अभी तक ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। हम अगर बात करें अरेबियन सी की तो देखिए इसके नदर्न पार्ट में इंडियन ओशन आपको It is basically situated in the northern part of the Indian Ocean, surrounded by एक तरफ आपको देखने के लिए मिल जाएगा अरेबियन पेनिनसुला। देखिए आपके वेस्टर्न साइड आपको अरेबियन पेनिनसुला यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। वहीं आपको गल्फ ऑफ एडन का क्षेत्र यहाँ पर देखने मिल जाएगा, ये आपको रेड सी का क्षेत्र देखने के लिए मिल जाता है। वहीं गार्डोफाई चैनल इसके वेस्ट में आपको देखने मिल जाता है। Gulf of Oman, Iran, Pakistan, India देखिए आप इसके ईस्ट में देखने मिल जाएगा। लक्षद्वीप सी आपको देखने मिल जाएगा, मालदीव साउथ ईस्ट, सोमालिया इसके साउथ वेस्ट में देखने के लिए मिलेगा। अगर हम इस पूरे एरिया की बात करें तो लगभग तीन लाख छियास, लगभग अड़तीस लाख बासठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ ये क्षेत्र हमें देखने मिलेगा, जिसकी मैक्सिमम डेप्थ जो अगर हम गहराई की बात करें चार हज़ार छः सौ बावन मीटर मतलब पंद्रह हज़ार दो सौ छब्बीस फीट तक देखने के लिए मिल जाती है। इंपॉर्टेंस क्या है देखिए, अगर आप इसके वेस्ट में यहाँ पर देख पा रहे होंगे this is the Gulf of Aden. Important हो जाती है क्योंकि ये कनेक्ट करती है अरेबियन सी को to the Red Sea via the Strait of Bab el Mandeb. हम कई बार बाब एल मंदब को डिस्कस कर चुके हैं, ये यहाँ पर बना हुआ है। गल्फ ऑफ ओमान की बात करें इन द नॉर्थ वेस्ट जो लिंक करता है अरेबियन सी को टू द पर्शियन गल्फ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको देखने मिल जाएगा पर्शियन, पर्शियन गल्फ और ये बना है गल्फ ऑफ ओमान। वहीं अगर हम बात करें तो इसकी इंपॉर्टेंट ब्रांच हो जाती हैं, जैसे आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा Gulf of Cambay, Kutch on the Indian coast. अपने आप में एक मैरीटाइम रूट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एंशियंट टाइम से dated back to third and second millennium BC से यहाँ से बहुत सारी चीज़ें कंडक्ट कराई जा रही हैं। इंपॉर्टेंट सी पोर्ट्स की बात करें तो आप देखिए कांडला पोर्ट यहाँ पर है, मुंद्रा पोर्ट यहाँ पर बना है, पिपावव पोर्ट, दाहेज पोर्ट की बात करें, हजीरा पोर्ट, मुंबई पोर्ट, ठीक है, ऐसे बहुत सारे, मारमा गोवा, गोवा का पोर्ट, कोच्चि पोर्ट, ये सारे इंपॉर्टेंट पोर्ट हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। वहीं अगर आप पाकिस्तान के क्षेत्र में बात करें इस क्षेत्र की, तो यहाँ पर आपको कराची का port, Qasim port, Gwadar port, वहीं आप देखेंगे तो ईरान, ईरान के क्षेत्र में आपको यहाँ पर चाबहार पोर्ट देखने मिल जाएगा। सो ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं जो इस पर्टिकुलर अरेबियन सी में एक कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं। चलिए talking about the next article of the day, देखिए पैलियोलिथिक टूल्स यहाँ पर डिस्कवर हुए हैं और ह्यूमन सेटलमेंट को समझने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। रिसेंटली एक फ्लड आया है तेलंगाना में मुलुगु डिस्ट्रिक्ट के पास, जिसकी वजह से एक अनएक्सपेक्टेड, देखिए nature plays its role very amazingly. Flood जहां पर एक तरफ से नुकसानदायक भी है, वहीं उसने इतिहास के बारे में एक बहुत बड़ी डिस्कवरी हम सभी के सामने ला दी है। एक अनएक्सपेक्टेड पैलियोलिथिक क्वार्ट्जाइट टूल्स हमें यहाँ से देखने के लिए मिले हैं। जब हम पैलियोलिथिक क्वार्ट्जाइट टूल्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ से हमें हैंड एक्सेस देखने के लिए मिले हैं, जो कि यहाँ पर एक स्ट्रीम हुआ करती थी, हो उसके ड्राई अप होने की वजह से ये यहाँ पर रह गए और जैसे ही यहाँ पर फ्लड वाटर आया और फ्लड वाटर जैसे ही यहाँ से रिसीड करेगा, ये यहाँ पर पूरे ऊपर की तरफ हमें देखने के लिए मिल गए, विच इज़ क्वाइट अमेजिंग। ये जो न्यू आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरी है अपने आप में चैलेंजिंग भी है और एक कहीं ना कहीं हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है ह्यूमन हैबिटेशन की, स्पेशली इन the region of Telangana and central India, उसके लिए बहुत सारी चीज़ें बताती है। अगर हम इस डिस्कवरी की बात करें तो यहाँ से हमें स्टोन एक्सेस देखने के लिए मिले हैं लगभग 15.5 सेंटीमीटर की लेंथ के, 11 सेंटीमीटर विड्थ और लगभग 5.5 सेंटीमीटर थिकनेस के, जो कि ये पूरी की पूरी खासियत बताती है कि ये लोअर पैलियोलिथिक एज से बिलोंग करते हैं। आगे अगर हम बात करें तो लगभग 30 लाख या 3 मिलियन ईयर ओल्ड ये टूल्स हैं जो कि पैलियोलिथिक एज के हैं, ओल्ड ओल्ड स्टोन एज भी बोल सकते हैं या जिसे हम अर्ली स्टोन एज बोलते हैं, जो कि आज से लगभग 10,000 साल पहले हमें देखने मिलती, मिलती है, उस पर यह देखने के लिए मिल जाता है। कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि किस एज से हैं? देखिए चिपिंग स्टाइल जिस तरीके से होती है, क्या मटेरियल यूज़ किया जाता है। स्पेशली जब हम पैलियोलिथिक एज की बात करते हैं तो मेजरली हैवी क्वार्ट्जाइट टूल्स का इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिनिशिंग देना ये लोग नहीं जानते थे। इस टाइम पीरियड में देखो वुड्स को कट किया जाता था, एनिमल्स को हंट किया जाता था, अभी हम कृषि करना यहाँ पर नहीं जानते हैं। This was the amazing discovery जो यहाँ पर हमें देखने के लिए मिली है। बात करें पैलियोलिथिक एज की तो देखो बेटा पैलियोलिथिक एज को ही हम ओल्ड स्टोन एज के नाम से जानते हैं। एक सिग्निफिकेंट है ह्यूमन हिस्ट्री में, लगभग दस हज़ार B C which is the before common era आपको ये देखने के लिए मिल जाती है from 2.5 million years ago to the 10,000 B C. Usually हम इसको तीन अलग अलग फेजेस में डिवाइड करके रखते हैं। कौन से तीन फेज होते हैं? देखिए, एक हो जाता है आपका लोअर पैलियोलिथिक, जिसको हम 2.5 मिलियन से लगभग आगे के टाइम पीरियड में यहाँ पर काम करते हैं। यहाँ पर यूजुअली सिंपल टूल्स का इस्तेमाल किया जाता था, बड़े स्टोन्स होते थे, क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा अभी उस पर शार्पनेस देना या ये सारी टेक्निक्स नहीं आती थी। वहीं अगर हम बात करें तो बुचरिंग कैटेगरी होती थी, हंटर्स हुआ करते थे इस समय पर। फिर आ जाएगा मिडिल पैलियोलिथिक एज, यहाँ पर थोड़ा सा इमरजेंस हुआ, अब टूल्स आपके थोड़े से और रिफाइंड होने लगे, हमें समझ में आ गया कि थोड़ा सा ब्लेड नुमा आकृति होगी, थोड़े से फ्लेक्स यहाँ पर बनाए जाने लगे, ठीक है। होमोसेपियंस, जिसे हम एनाटॉमिकली मॉडर्न ह्यूमंस भी बोल देते हैं, माना जाता है कि ये मिडिल पैलियोलिथिक के टाइम पीरियड पे ही आएंगे। वहीं अगर बात करें अपर पैलियोलिथिक एज की तो लगभग चालीस हज़ार से दस हज़ार बीसी के आसपास का ये टाइम पीरियड है। वो टाइम है जब ब्लेड्स, मतलब एक शार्पनेस टाइप के टूल्स हमें देखने के लिए मिल जाएंगे, एक टूल मेकिंग की टेक्निक्स हम यहाँ पर सीख जाएंगे। That means हमको ये पता चल गया था कि जितने ज़्यादा शार्प टूल्स होंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा यहाँ पर माना जाएगा। हालांकि जब भी हम पैलियोलिथिक की बात कर रहे हैं मतलब हम स्टोन एज की ही बात कर रहे हैं। That means अभी भी आपकी लाइफ स्टाइल हंटर गैदरिंग की है ही है, आप यहाँ पर हंट कर रहे हैं, फिशिंग कर रहे हैं, प्लांट्स को या दूसरे जो सब्सटेंसेस हैं इनको यहाँ पर ले रहे हैं। नॉमेडिक लाइफ स्टाइल है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं। इसका लेना देना कहीं से भी ये नहीं है कि यहाँ के जो लोग हैं वो अभी कृषि करना जानते हैं। हालांकि बहुत अमेजिंग है, आप देखिए भीमबेटका की बात कर लीजिए, आदम, अ, गुफाओं की बात कर लीजिए, तो यहाँ पर केव पेंटिंग्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी जिसमें नेचुरल कलर्स का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाएगा। सो यूजुअली अगर आप ऐसी पेंटिंग्स को देखेंगे तो ह्यूमन हंटिंग करते हुए आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और इसके लिए बहुत अच्छी अच्छी साइट्स इंडिया में आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जैसे बेलान वैली उत्तर प्रदेश, पहलगाम जम्मू कश्मीर, थार डिस्ट्रिक्ट, अतिरामपक्कम चेन्नई के आसपास तमिलनाडु में, ये सारी जगह आपको देखने के लिए मिल जाएंगी विद दी पैलियोलिथिक एज। चलिए moving on to the next article of the day. बात की जा रही है एग्जामिनेशन सिस्टम की। देखिए अभी रिसेंटली जो रिकरिंग स्कैंडल्स हमारे सामने देखने के लिए मिल रहे हैं, एग्जामिनेशन की जब बात की जाती है तो यहाँ पर बहुत बड़ा एक स्कैंडल देखने के लिए मिलता है। एक डायरेक्ट लिंक देखने मिलती है कि भाई क्रेडिटेबिलिटी ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम और जो हमारा स्टैंडर्ड ऑफ सर्टिफिकेशन है, एजुकेशनल बोर्ड की बात की जाए, कहीं ना कहीं एक जो ट्रस्ट है वो यहाँ पर गायब हो जाता है क्योंकि स्कैंडल्स भरे हुए हैं। क्रेडिटेबिलिटी क्राइसिस कहीं ना कहीं देखिए लर्निंग पैटर्न पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है। देखिए ऐसे स्टूडेंट्स जो बहुत मेहनत कर रहे हैं, जो बहुत, बहुत मेहनत करके काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनकी क्रेडिटेबिलिटी भी क्राइसिस हो जाती है, क्योंकि कई बार मान लिया जाता है कि ठीक है इन्होंने भी फर्जी तरीके से डिग्री यहाँ पर अडॉप्ट की होगी। सो क्रेडिटेबिलिटी क्राइसिस की वजह से जो फोकस है प्रिपेयरिंग स्टूडेंट्स का, जो एग्जामिनेशन पैटर्न को जानते हैं, वो कहीं ना कहीं अराउंड द मेमोरी टेस्टिंग के ऊपर रह जाते हैं। इसकी वजह से जो टीचिंग मेथड है वो रोट मेमोराइजेशन की तरफ चली जाती है rather than fostering a broader skill set, ताकि स्टूडेंट को एक डाइवर्स असेसमेंट के लिए तैयार किया जा सके। इसकी वजह से जो कॉम जो टैलेंट है, जो यूथ है, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। ठीक है, इंडिया जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा वास्ट एजुकेशन लैंडस्केप क्रिएट कर देता है, लगभग 1100 से भी ज़्यादा यूनिवर्सिटी आपके पास आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। आप देखेंगे 50,000 से ज़्यादा एफिलिएटेड कॉलेजेस आपको देखने मिल जाएंगे, 700 ऑटोनोमस कॉलेजेस, और लगभग अगर हम टोटल एनरोलमेंट की बात करें टिल द डेट नाउ तो 40.15 मिलियन एनरोलमेंट ऑफ स्टूडेंट्स हमें देखने के लिए मिल जाता है। ऐसे में एक मेंटेन करना ज़रूरी है, एक स्टैंडर्डाइजेशन करना ज़रूरी है इन दी एग्जामिनेशन। वहीं अगर हम बात करें जो लैक हो जाता है प्रॉपर चेक एंड बैलेंस में, इसकी वजह से स्कैंडल्स हो जाते हैं। वहीं एक्सेसिव स्टैंडर्डाइजेशन हैम्पर कर देता है एक्सपेरिमेंटेशन को। सो दोनों चीज़ों के बीच में एक बैलेंस होना ज़रूरी है। साथ ही जो ट्रांसपेरेंसी है टीचिंग में और असेसमेंट में, ये बहुत क्रूशियल हो जाती है इस बात को इंश्योर करने के लिए कि क्रेडिटेबिलिटी ऑफ द एग्जामिनेशन क्या है और किस तरीके से हमें स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन को मेंटेन करना है। So secrecy without proper audit can lead to scandals, while excessive standardization can also stifle innovation. So दोनों चीज़ों को यहाँ पर बैलेंस आउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
ऐसे में एक और सवाल सबसे बड़ा निकल कर आ जाता है, shortcoming in the question papers and evaluation, है ना। देखिए ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस हुए हैं जहाँ पर एक फ्लॉड क्वेश्चन पेपर हमें देखने मिले हैं, जहाँ पर लैंग्वेज एरर हो जाता है, कॉन्सेप्चुअल एरर हो जाता है, इररिलेवेंट क्वेश्चन यहाँ पर दे दिए जाते हैं या हाई ऑर्डर चीज़ें यहाँ पर दी जाती हैं। वहीं आंसर स्क्रिप्ट्स की बात करें तो इसको यूजुअली क्रिटिसाइज किया जाता है for being indiscriminate with grades often failing to reflect difference in the students learning achievement. तो कहीं ना कहीं जो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट सेट कर लिया जाता है कि this how answer should be like, तो वो कहीं ना कहीं देखिए डिस्क्रिमिनेटरी हो जाता है इन नेचर। ऐसे में जो इंस्टीट्यूशनल एग्जामिनेशन है, इन सारी चीज़ों में बच्चे पास तो हो जाते हैं लेकिन ये फेल होते हैं इन दी रियल वर्ल्ड। ठीक है, जब यहाँ पर इनका एक रिगरस असेसमेंट किया जाता है एक कैंडिडेट की एकेडमिक अचीवमेंट तो ठीक है, बट वो सूटेबल कितना है किसी पर्टिकुलर एम्प्लॉयमेंट के लिए जब इस बात बात में चर्चा की जाती है। सो असेसमेंट क्वालिटी के लिए देखिए इम्प्रूवमेंट लाना ज़रूरी है, एकेडमिक कोर्स में इम्प्रूवमेंट लाना ज़रूरी है, क्लास टीचिंग एक्स, जो एग्जामिनेशन है इनको यहाँ पर इम्प्रूव करना आवश्यक है, रेगुलेटरी बॉडीज़ को यहाँ पर बनाना ज़रूरी है ताकि वो इकोनॉमिक जो एकेडमिक ऑटोनॉमी है कॉलेजेस के लिए उसको यहाँ पर इम्प्रूव कर सके। चलिए moving on to the next article of the day. Government ने यहाँ पर कैबिनेट ने क्लियर कर दिया है Prithvi initiative for ease of research in earth science. समझना क्या है कि आखिर पृथ्वी इनिशिएटिव है क्या, इसके बारे में हम समझते हैं अच्छे से। देखिए पृथ्वी स्कीम की बात करते हैं तो ये यूनिफाई करती है पांच एग्जिस्टिंग सब स्कीम्स को। कौन कौन सी? सबसे पहले आ जाता है ACROSS, which is the Atmosphere and Climate Research Modeling Observing System and Services. दूसरा आ जाता है O Smart. O Smart stands for Ocean Service Modeling Application Resource and Technology. Third आ जाता है PACER, which is the Polar Science and uh, Cryosphere Research. Next आ जाता है SAGE, which consist of seismology and geoscience. और लास्ट आ जाता है रीच आउट। ठीक है, reach out stand for research, education, training and outreach. Integration यहाँ पर किया गया है ताकि डेजिग्नेट किया जा सके, इन्हेंस किया जा सके जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है अर्थ सिस्टम को, साइंटिफिक एप्लीकेशन की, नॉलेज की for societal environment and economic benefit. Objective क्या है? देखिए इस स्कीम को एम्फसाइज करना एक लॉन्ग टर्म मॉनिटरिंग करने के लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारा एटमॉस्फेयर, ओशन, हमारा जो जियोस्फीयर है, क्रायोस्फीयर है, सॉलिड अर्थ है, इन सभी के यहाँ पर जो वाइटल साइंस हैं, जो चेंजेस हैं, इन सभी को मॉनिटर करना और एक ही जगह पर इस डेटा को स्टोर करना। साथ ही किस तरीके का मॉडल बनाना जो कि वेदर, ओशन, क्लाइमेट हैजार्ड और एडवांस क्लाइमेट चेंजेस को यहाँ पर स्टडी करेगा।
नेक्स्ट यहाँ पर पोलर रीजन्स को यहाँ पर एक्सप्लोर करना, हाई सीज को यहाँ पर एक्सप्लोर करना और नए फिनोमिनास को यहाँ पर डिस्कवर करना, इसका एक अनदर आप देखेंगे एक दूसरा ऑब्जेक्टिव आपको देखने मिलेगा। साथ ही ये स्कीम यहाँ पर स्ट्रेस आउट करती है for the development and development of technology, for the sustainable exploitation of ocean resource and societal application. That is why this particular schemes becomes very important when it comes to science and technology. और लगभग अगर हम बात करें पृथ्वी विज्ञान में, यहाँ पर बजट पास किया गया है चार हज़ार सात सौ संतानवे करोड़ का, जो कि बहुत अमेजिंग है। पाँच साल के लिए स्कीम हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। चलिए moving on to the next article of the day, बात करते हैं ISRO test fuel cell to potentially power space mission. Indian Space Research Organisation ने अचीव कर लिया है एक successful demonstration of hydrogen oxygen fuel cell in space. Launched aboard the PSLV on January 1st, fuel cell generated 180 watt power during a brief test. ये जो फ्यूल सेल है इसको डेवलप किया गया है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के द्वारा यहाँ पर, और इसने रिलीज करी है heat and water as by products, which is very much suitable for human space mission, जो कि अपने आप में मल्टीपल मिशन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर देता है। इस प्रिकर्सर की बात करें तो फ्यूचर पावर सिस्टम जो कि स्पेस स्टेशंस के लिए हमें आवश्यकता होगी, इंडिया का जो गोल है कि इंडिया एक स्पेस स्टेशन यहाँ पर लो अर्थ ऑर्बिट में स्टैब्लिश करना चाहता है 2035 में, उसके लिए ये जो टेस्टिंग है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसने केवल और केवल एमिशन क्या किया है हीट और वाटर का, which is like zero emission, ठीक है। सो फ्यूल सेल यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जो कि कहीं ना कहीं हमारे व्हीकल इंजन है उसको चेंज करना हो या दूसरी किसी चीज़ के बारे में काम करना हो, it plays very important role. So silicon based fuel cell की अगर हम बात करें, जिसको यहाँ पर टेस्ट किया है, एक advance silicon based cell develop किया गया था विक्रम साराभाई स्पेस रिसर्च सेंटर के द्वारा। ये जो सेल है ये लो कॉस्ट है, लाइटर ऑल्टरनेटिव हो सकता है हमारे ट्रेडिशनल जो ट्रेडिशनल लिथियम आयन सेल्स होते हैं, और यहाँ पर यूटिलाइज किया जा रहा है सिलिकॉन ग्रेफाइट का, जो कि एक कंपोजिट एनोड की तरह यहाँ पर काम करेगा। कंपेयर करें अगर कन्वेंशनल सेल से, तो ये जो डिज़ाइन है ये अलाउ करती है more for more lithium ions in a smaller mass, resulting in increased energy generation per unit weight. वहीं अगर हम हार्डवेयर फीचर्स की बात करें तो कॉस्ट इफेक्टिव हैं, रेडिली अवेलेबल डिज़ाइंस हैं, एक क्रिम्ड सीलिंग आपको देखने मिल जाती है, जिसकी वजह से फैब्रिकेशन का जो कॉस्ट है ये कम से कम देखने के लिए मिल जाता है। ओके, चलिए, तो ये थे आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। बात करते हैं मेंस के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। So here are two very important question in front of your screen.
What all you have to do, just write the answer, click the photograph and upload it on our website, जिसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। For any query related with the current affairs, किस तरीके से प्रिपेयर करना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, या कोई भी डाउट है तो आप Pragya Pandey at the rate RAO'S Academy dot in पर जाकर मुझे मेल कर सकते हैं और मैं डायरेक्टली वन टू वन आपके सारे सवालों का यहाँ पर जवाब दूंगी। So thank you for watching this video. Do not forget to hit like button, comment your valuable feedback and also press the subscribe button to never miss any updates. Thank you and see you soon.